Hello everyone and welcome to onlyias. Finally हमारा कमर कसने का टाइम आ गया है क्योंकि UPSC ने फाइनली नोटिफाई कर दिया है हमें कि UPSC एग्जाम फिफ्थ जून को ही होने वाला है। वैसे भी ये बात तो हमें पहले से भी पता थी, तो नया क्या है? नया कुछ नहीं है, बस आपको एक बार पुश मिल जाता है। अब जैसे कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड था जहां पर आप अपने ऑप्शनल पर भी ध्यान देते थे, अपने मेंस ओरिएंटेड सब्जेक्ट पर भी ध्यान देते थे, बट अब एक टाइम है जब आप अपने प्रिपरेशन को एक सिंगल डायरेक्शन में शिफ्ट करते हो, अपने प्रीलिम्स की ओर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना स्टार्ट करते हो। कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स, कुछ इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन के पॉइंट्स को डिस्कस करते हुए, Previous year के क्वेश्चन पेपर के ट्रेंड्स को एनालाइज करते हुए हम इस वीडियो को एंड करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप सबके लिए। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो इस एग्जाम को पहली बार दे रहे हैं कि कौन इस एग्जाम के लिए एलिजिबल है। डेफिनेटली आपका एक ग्रेजुएशन होने वाला जो इंसान है वही इसको दे सकता है, तो एक बेसिक एलिजिबिलिटी आपके लिए हमेशा इस एग्जाम में रहती है। दूसरी चीज़ कि फॉर्म कैसे फिलअप करना है और कहाँ जाके फिलअप करना है, तो ये है U P S C online dot N I C dot in. हर बार यहीं पर फॉर्म भरते हैं, इस बार भी यहीं पर है। यहाँ पर एक डिटेल्ड इंस्ट्रक्शन आता है, पहले आप उसको एक बार डाउनलोड करके पढ़ लेना। इवन आप इस नोटिफिकेशन को भी डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करके एक बार अच्छे से पढ़ लेना, क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले, वो सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। फिलहाल इन सब में समय ज़ाया ना करते हुए एक आपको डेट याद रखनी है, ट्वेंटी सेकेंड फरवरी 2022, जहाँ पर ये बता रहे हैं कि ये लास्ट डेट है भाई, इसके बाद आप अपने फॉर्म सबमिट नहीं कर पाओगे, तो still you have got twenty days और आप इन 20 दिनों में आराम से अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हो। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो इस बार एक फैसिलिटेशन काउंटर भी दिया गया है गाइडेंस के लिए, जो कि इन फॉलोइंग नंबर्स पर इतने टाइम के बीच में आप कॉल करके इनसे बातचीत कर सकते हो अगर कोई भी दिक्कत आती है आपको, ठीक है। तो ये काउंटर सेंटर जो है वो गेट सी के पास है, कैंपस में ही आपको मिल जाएगा। वैसे तो फिलहाल आपको वहाँ जाने की ज़रूरत भी नहीं है, आप सीधे कॉल करके बात कर सकते हो। यहाँ पर अगर हम लोग Previous year के वैकेंसीज़ की बात करें तो इस बार टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो है 861, जो कि एक डिसेंट नंबर है, बहुत कम भी नहीं है जैसे कि हमने लास्ट ईयर देखा था, और बहुत कम लाइक 2009 ऐसा कुछ भी ट्रमेंडस चेंजेस नहीं आए हैं। एक ओवरऑल रेंज होती है UPSC की बिटवीन 800 टू 900 वैकेंसीज, तो इन बिटवीन कहीं ये लाई करता है इस बार। तो पिछले बार से तो ज़्यादा ही वैकेंसीज है, तो डेफिनेटली आप लोग इस बार अपने सेलेक्ट होने के चांसेस थोड़े ज़्यादा काउंट कर सकते हो। बट स्टिल एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है कि अब क्या किया जाए। तो प्रीलिम्स का ट्रेंड एनालिसिस अगर हम करते हैं तो देखो चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले है आपके पास एक करंट अफेयर, दूसरा है आपके पास आपका इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट पॉलिटी, इसके बाद एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आता है आपका Environment, और एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आता है आपका इकोनॉमी। इकोनॉमी जब भी मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको बजट, इकोनॉमिक सर्वे, ये सारी चीज़ें इसमें कवर्ड कर लेनी है, ठीक है। तो करंट अफेयर्स में काफ़ी अच्छे तादाद में क्वेश्चंस आते हैं, आप इस लाइन में पूरा देख सकते हो कि एक बड़ा चंक, लगभग लगभग 20 से 25% का चंक जो है ना वो करंट अफेयर से होता है। दूसरा, आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक पोर्शन आपका मेजर पोर्शन आता है Environment से, अगला मेजर पोर्शन है आपका पॉलिटी। वैसे तो आप बोल सकते हो कि पॉलिटी एक अच्छे खासे नंबर में हमेशा आता है, तो सिलेक्शन होने के चांसेस हैं कि नहीं है वो इन क्वेश्चन से डील होते हैं, क्योंकि पॉलिटी के क्वेश्चन रिलेटिवली ईजी होते हैं, अप्रोचेबल होते हैं, जिनको कि आप आराम से पढ़ सकते हो। एक मेजर चंक आता है हमेशा इकोनॉमी से, और फिर इसके बाद आप लोग हिस्ट्री का एक मेजर चंक देख सकते हो। हिस्ट्री में भी आप वैसे तो मॉडर्न हिस्ट्री में अभी तक का एक स्क्यूड ग्राफ देख सकते थे जहाँ पर मॉडर्न हिस्ट्री पर ज़्यादा फोकस किया जाता था, बट लास्ट ईयर के पेपर में ऐसा देखा गया कि मीडिवल हिस्ट्री, जिसको कि हम लोग one of the most ignorant subject मानते थे प्रीलिम्स के प्रिपरेशन में, उससे भी अच्छे तादाद में क्वेश्चन आए थे। तो एक बेसिक रीडिंग, जो भी आपने बेसिक किताब मिडिवल हिस्ट्री की पढ़ी है, कोशिश करना कि उसकी रिवीजन दो से तीन बार आप कर लेना, क्योंकि काफ़ी फैक्चुअल होता है, तो यहाँ पर थोड़ा फोकस कर लेना। बट स्टिल अगर आप मिडिवल हिस्ट्री में वीक हो या फिर आपने नहीं सही से पढ़ी है, तो आप उसको एक बार तो थॉरो रीडिंग करने के साथ साथ अपने बाकी सब्जेक्ट्स पर थोड़ा सा फोकस कर लेना। Science and tech more और लेस करंट ओरिएंटेड होता है, तो current affair science and tech के जरूर से पढ़ना। ज्योग्राफी और Environment के कुछ क्वेश्चंस मिक्सअप में होते हैं, तो यहाँ पर मोर और लेस आपके जो वेजिटेशन के हिसाब से क्वेश्चंस आते हैं, या फिर ग्रासलैंड फीचर्स, या फिर आप क्लाइमेटिक कंडीशंस के बेसिस पर बोल सकते हो, वहाँ से क्वेश्चंस की तादाद थोड़े ज़्यादा होते हैं। तो इस बेसिस पर अपने प्रिपरेशन को थोड़ा सा आप एक डायरेक्शन प्रोवाइड करना, ये बहुत ज़रूरी है यहाँ पर, ठीक है। तो ओवरऑल वैकेंसी पता चल गई, डायरेक्शन एक बार ट्रेंड पता चल गया। और यहाँ पर एक बड़ा क्वेश्चन आता है ना हमारे सामने कि क्या हम एलिजिबल हैं क्या इस एग्ज़ाम के लिए। देखो, बहुत सिंपल सी स्ट्रैटेजी है आप लोगों के लिए कि आप लोग की उम्र 21 साल से ज़्यादा होनी चाहिए और 32 साल से कम होनी चाहिए। लेकिन इसके पीछे एक कैच ये है कि यहाँ जो बीच का एक डेट आपके सामने रखा जाता है वो हर बार की तरह इस बार भी 1 अगस्त 2022 है। तो अगर 2022 1 अगस्त तक अगर आपने 32 ईयर्स की एज अचीव कर ली है तो फिर थोड़ी मुश्किल है, मतलब कि आप 32 साल से कम होने चाहिए, बराबर नहीं हो सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पर एक थोड़ा सा कैच है, आप अपने हिसाब से उसको कैलकुलेट कर लेना अपने डेट ऑफ बर्थ से, आगे ऐसी कन्फ्यूजन्स आएगी नहीं। इस प्रीलिम्स की प्रिपरेशन को थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए एक तो प्रोग्राम आपको हमेशा पता होना चाहिए प्रज्ञान, जो कि सिक्स्थ ऑफ फेब से ही है, यहीं से आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो। सबसे पहले इस फ्री मॉक टेस्ट को अटेंड करो, अपने आप को D P P dot only I S dot in पर आप जाके रजिस्टर कर सकते हो और पेपर दो साढ़े नौ बजे, ठीक है। इवन बहुत सारे सिरदर्दी का कारण जो बहुत सारे लोगों का सी सैट होता है उसके लिए भी एक सिंपल प्रोग्राम है हमारा, जिसको आप video dot only I S dot in पर जाके ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारे लोग की प्रिपरेशन थोड़ी सी डिस्टॉर्टेड होती है, उनको एक गाइडेंस चाहिए होता है प्रीलिम्स से रिलेटेड, तो एक क्रैश कोर्स की ज़रूरत होती है उनको। यहाँ पर आप तेजस को ज्वाइन कर सकते हो, इसके लिए भी आपको video dot only S dot in पर ही जाना पड़ेगा। इवन आपको कोई भी फर्दर क्वेरीज होती है तो आप info at the rate only S dot com पर मेल कर सकते हो या फिर इस नंबर पर हमें कॉल भी कर सकते हो। अगर बहुत सारे लोगों की प्रिपरेशन अच्छी है तो आप सीधे टेस्ट सीरीज़ में इनरोल कर सकते हो अपने आप को, प्रयास के नाम से है और बहुत इंपॉर्टेंट डेट से ये स्टार्ट हो रहा है फोर्टीन ऑफ फेब्रुवरी से, तो आप डेफिनेटली इसको ज्वाइन कर सकते हो अपने अपने नीड के हिसाब से। तो आज के डिस्कशन में बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन थी। लास्ट में जाते जाते आपके लिए एक छोटा सा कोट जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है।
अब चूंकि डेडलाइन क्लियर है तो फोकस भी और शार्प हो सकता है। तो फाइनली अपने फोकस को मेंटेन करते हुए आप इस बात की निश्चित कर लो कि इस बार सिलेक्शन तो लेके रहेंगे। तो बस इसी जोश के साथ अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखो। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day.